हेलो गाइस वेल फाइनली यार नीट 2021 के जो counselling के रजिस्ट्रेशन है ऑल इंडिया कोटा 15 परसेंट के, वो स्टार्ट हो चुके हैं और उसमें स्टूडेंट्स को काफ़ी सारी दिक्कतों का सामना भी करना पड़ रहा है। तो आज की इस video में हम बात करने वाले हैं कि हम counselling के रजिस्ट्रेशन किस प्रकार से कर सकते हैं। स्टेप बाय स्टेप किस प्रकार से आपको पूरा कंप्लीट रजिस्ट्रेशन करना है विद पेमेंट वो मैं आपको बताने वाला हूँ। बिल्कुल एक ईजी प्रोसेस में। तो video को आप लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। अगर आपने रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो आप इस video को पहले देखिएगा पूरा कंप्लीट, उसके बाद ही आपने आपकी रजिस्ट्रेशन प्रोसेस को कंप्लीट कीजिएगा, क्योंकि एक बार अगर आप मिस्टेक करते हैं तो दोबारा उस मिस्टेक को सही करने में आपको काफ़ी बड़ी दिक्कत जो है वो आ सकती है। तो कैसे हमें फिल करना है, आइए देखते हैं। सबसे पहले आपको एमसीसी की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना है। एमसीसी सिंपली आप गूगल पर सर्च करेंगे तो आपको ऑफिशियल वेबसाइट कुछ इस प्रकार से शो होगी। पहली ही पहली जो वेबसाइट आएगी उस पर क्लिक कीजिएगा, कुछ इस प्रकार से वेबसाइट आपको शो हो जाएगी। उसमें अगर आप नीचे की तरफ स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन का। इस ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन पर आप क्लिक कीजिएगा। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपको न्यू रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन मिलेगा। उस न्यू रजिस्ट्रेशन के ऑप्शन पर जैसे ही आप जाएँगे तो आपको कुछ इस प्रकार का कॉलम दिख जाएगा। इस प्रकार के कॉलम में आपको I agree पर क्लिक करना है। I agree पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपको कुछ इस प्रकार का स्टेप दिखेगा। अब यहाँ से आपका आपका न्यू कैंडिडेट का जो रजिस्ट्रेशन है वो स्टार्ट होता है पूरा। अब आप क्या कीजिए, अपना जो नीट 21 का स्कोर कार्ड है या फिर अपना नीट 21 का जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो आप एक साइड में रख लीजिए और उसी को देखते हुए इसको फिल करते जाइए। सबसे पहले आपको फिल करना है आपका रोल नंबर। जो भी आपका रोल नंबर दिया गया है एप्लीकेशन फॉर्म में, ये रोल नंबर तो आपको स्कोर कार्ड में ही मिलेगा, उसमें से देख के रोल नंबर फिल कीजिएगा। एप्लीकेशन नंबर आपके स्कोर कार्ड में भी मिल जाएगा, आपके एप्लीकेशन फॉर्म के प्रिंट आउट में भी मिल जाएगा, वो आप शो कीजिए, फिल कीजिए। कैंडिडेट नेम वही फिल करना है जो कि आपके स्कोर कार्ड में मेंशन है। ध्यान रखिएगा जो आपके स्कोर कार्ड में मेंशन है डिटेल्स, वही डिटेल्स यहाँ पर फिल करनी है, अदरवाइज वो मिसमैच हो जाएँगी। तो कैंडिडेट नेम, उसके बाद मदर नेम, मदर नेम वही फिल करना है जो आपके स्कोर कार्ड में दिया हुआ है। उसके बाद आपकी डेट ऑफ बर्थ आएगी और नीचे जो आपको सिक्योरिटी पिन दिए गए हैं, जो भी दिए गए हैं, उस सिक्योरिटी पिन को यहाँ पर सब में फिल कीजिए और यहाँ पर सबमिट का ऑप्शन दबा दीजिए। जैसे ही आप इसको सबमिट करेंगे तो कुछ इस प्रकार का आपके पास शो हो रहा होगा। मैंने जो मेरी बेसिक डिटेल्स हैं उनको हाइड किया है because this is my personal details, ठीक है। आप मोबाइल नंबर को चेंज नहीं कर सकते, अपनी ईमेल आईडी को चेंज नहीं कर सकते। जो मोबाइल नंबर, जो ईमेल आईडी आपने एप्लीकेशन फॉर्म फिल करते वक्त दी थी वही आपकी सेम रहने वाली है। उसके बाद आपको अपना एक थर्टीन डिजिट का एक पासवर्ड क्रिएट करना होगा, स्ट्रॉन्ग पासवर्ड। वो आप देख लीजिए किस प्रकार से करते हैं। आप अपना मोबाइल नंबर डाल सकते हैं, अपना नेम डाल सकते हैं, वो आपकी इच्छा है, जो भी आप डालना चाहें वो डाल के पहले पासवर्ड डालिए, फिर उसको कंफर्म कर दीजिए और जो ये सिक्योरिटी पिन दिए गए हैं उन सिक्योरिटी पिन को यहाँ पर आप डाल दीजिए। इतना आपको प्रोसेस करना है। उसके बाद सबमिट एंड नेक्स्ट का ऑप्शन मिलेगा, उस सबमिट एंड नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिएगा।
अब जो भी आपने ईमेल आईडी दिए हैं या फिर मोबाइल नंबर दिए हैं, उन दोनों पर एक ओटीपी आएगा, सेम ओटीपी आएगा दोनों में। दोनों में से किसी भी एक पर जो भी आपको ओटीपी मिले उस ओटीपी को आप यहाँ पर फिल कीजिए, या तो मोबाइल नंबर वाला या ईमेल वाला। उसके बाद जो ये जो सिक्योरिटी पिन दिए गए हैं उन सिक्योरिटी पिन को यहाँ पर फिल कीजिए और वेरीफाई करके फाइनल सबमिट जो है वो कर दीजिए। यहाँ पर आपका फाइनल सबमिशन हो चुका है। आपका रजिस्ट्रेशन का जो फर्स्ट स्टेप है वो कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि रजिस्ट्रेशन फॉर्म और उसके आगे लिखा हुआ है कंप्लीटेड। अभी आपको एप्लीकेशन फॉर्म कंप्लीट करना है, आपकी क्वालिफिकेशन डिटेल्स भरनी है, आपको counselling का सिलेक्शन करना है कि किन किन यूनिवर्सिटीज़ में आप counselling करना चाहते हैं, आपकी कॉन्टैक्ट डिटेल्स देनी है, उसके बाद आपको फाइनल सबमिट करना है पेमेंट करके, ठीक है। तो हमने रजिस्ट्रेशन तो कर दिया है, अब हम अपने एप्लीकेशन फॉर्म को सबमिट करते हैं। तो यहाँ पर जो आपको रेड कलर में दिख रहा है फिल एप्लीकेशन फॉर्म, इस पर आप क्लिक कीजिए। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे कुछ बेसिक डिटेल्स आपके सामने आ जाएगी, जैसे कि जेंडर हो गया, नेशनैलिटी हो गया, रीजन हो गया, कैटेगरी हो गई, सब कैटेगरी हो गई। इनमें जो चेंज होता है वो आप चेंज कर दीजिए, जो नहीं होता वो चेंज मत कीजिए। जैसे कि जेंडर आप चेंज नहीं कर सकते, नेशनैलिटी आप चेंज नहीं कर सकते, रीजन कर सकते हैं, कैटेगरी आप चेंज नहीं कर सकते, सब कैटेगरी आप चेंज कर सकते हैं। बाकी आर्म्ड फोर्सेज में अगर आप counselling करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर यस कर सकते हैं, अदरवाइज इसको नो करके सेव एंड नेक्स्ट के बटन पर क्लिक कीजिएगा। सिंपल प्रोसेस है, बिल्कुल सिंपल तरीके से आप इसकी counselling के लिए रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। जैसे ही आप सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे कुछ इस प्रकार का फॉर्म आपके सामने आ जाएगा। अब आपको आपकी क्वालिफिकेशन डिटेल्स डालनी है, जैसे कि किस स्कूल से आपने ट्वेल्थ की है, आपका पासिंग स्टेटस क्या है, आपने किस ईयर में पास किया है, उस टाइम आपका रोल नंबर क्या था, क्लास ट्वेल्थ का जो पासिंग स्टेट है, जैसे मैं राजस्थान से क्लास ट्वेल्थ किया हूँ तो मैं राजस्थान डालूंगा, आपके स्कूल का नाम क्या था वो नाम डालिए, और स्कूल का जो पिन कोड क्या था वो पिन कोड डालिए। अब ये पिन कोड कहाँ से मिलेगा, आपकी जो मार्कशीट है ट्वेल्थ की, उस मार्कशीट पर अवेलेबल है पिन कोड, वहां से आप ये पिन कोड ले सकते हैं। उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट पर आप क्लिक कर सकते हैं, ठीक है। सिंपल सी इतनी प्रोसेस डालनी है और सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करना है। जैसे ही आप सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको सिलेक्शन ऑफ कोर्सेज पर क्लिक करना है। ऑल इंडिया कोटा में रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, डीम्ड यूनिवर्सिटीज में करना चाहते हैं इस पर कीजिए, एएफएमसी में करना चाहते हैं इस पर, ओपन सीट्स में करना चाहते हैं इस पर, और बीएससी नर्सिंग में करना चाहते हैं तो इस पर। मैं ऑल इंडिया कोटा पर क्लिक करता हूँ। ऑल इंडिया कोटा पर जैसे ही मैंने क्लिक किया तो यहाँ पर फीस आ गई टोटल ग्यारह हज़ार, एक हज़ार इसमें से आपकी एप्लीकेशन फॉर्म की फीस है जो कि आपकी नॉन रिफंडेबल रहती है, और आपकी दस हज़ार आपकी सिक्योरिटी डिपॉजिट है जो कि रिफंडेबल रहता है। सिक्योरिटी डिपॉजिट अगर आपको सीट नहीं मिलती है तो आपको रिफंड कर दिया जाता है, लेकिन ये जो एक हज़ार एप्लीकेशन फॉर्म की फीस है ये नॉन रिफंडेबल होती है, ये किसी भी कंडीशन में आपको रिफंड नहीं की जाएगी। तो टोटल ग्यारह हज़ार आपको पे करने होंगे। यहाँ पर सेव एंड नेक्स्ट के ऑप्शन पर आप क्लिक कर सकते हैं। जैसे ही आप सेव एंड नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको अपना एड्रेस जो है वो सेट, फिल करना है।
यहाँ पर अपना जो भी एड्रेस है वो फिल करते जाइए। एड्रेस तो आप फिल कर लेंगे और सेम एज क्रॉस्पोंडेंट एड्रेस यहाँ पर आप डाल सकते हैं। जो आपका क्रॉस्पोंडेंट एड्रेस है वही आपका परमानेंट एड्रेस यहाँ पर हो जाएगा कुछ इस प्रकार से। जैसे ही आप ये स्टेप कंप्लीट कर लेते हैं तो सेव एंड नेक्स्ट पर कंप्लीट क्लिक कीजिए। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप पर आपका आ जाएगा और नेक्स्ट स्टेप पर कुछ ये डिटेल्स आपको देखने को मिलेगी। ये फाइनल सबमिट हो चुका है। आप अपनी जो बेसिक डिटेल्स है वो यहाँ से देख सकते हैं कि कौन कौन सी डिटेल्स आपने भरी है, सही है या फिर नहीं है। अगर सही है तो आप फाइनल सबमिट कीजिए, अदरवाइज आप प्रीव्यू भी इसका देख सकते हैं। एक बार अगर आपने फाइनल सबमिट कर दिया तो दोबारा से आप उन डिटेल्स को जो है वो नहीं देख पाएंगे और ना ही उन डिटेल्स को बदल पाएंगे। तो अगर आप दोबारा देखना चाहते हैं, एक बार, दो बार, तीन बार, दस बार, पंद्रह बार, जितनी बार हो सके आप चेक कर लीजिए। उसके बाद जब आप संतुष्ट हो जाएं इससे तो आप सेव एंड फाइनल सबमिट कर सकते हैं। फाइनल सबमिट के लिए आपसे कंफर्मेशन मांगा जाएगा तो इसे यस करके आप अपना फाइनल सबमिट कर देंगे और कुछ इस प्रकार से आपको फाइनल सबमिट जो है वो दिख जाएगा। टोटल मेरे पास 106 अवेलेबल चॉइसेस है, जिसमें से मैंने अभी तक एक भी चॉइस फिल नहीं की है क्योंकि फिल का अभी तक ऑप्शन नहीं आया है चॉइसेस का। अनइफाइड चॉइसेस हमें दिखा रहे हैं जो कि हमें कोई मतलब नहीं है इससे। जब चॉइसेस फिलिंग की बारी आएगी तब उस पर एक सेपरेट video बना दी जाएगी। ठीक है, अब आपको पेमेंट करनी है। पेमेंट के लिए आपको यहाँ पर जाना है पे रजिस्ट्रेशन फीस। यहाँ पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपको ये जो आपकी पेमेंट दिख रही है, जितनी भी पेमेंट है अपनी कितनी थी, ग्यारह हज़ार टोटल पेमेंट थी, तो ग्यारह हज़ार पेमेंट कर सकते हैं। इसके लिए ऑनलाइन मोड एकमात्र ऑप्शन है, ऑनलाइन आपको पे करना है। I agree पर क्लिक कीजिए और प्रोसीड कीजिए। जैसे ही आप प्रोसीड करेंगे आपके पास दो से तीन ऑप्शन बचते हैं, debit card, credit card and net banking. इन तीनों में से किसी पर भी आप अपनी जो पेमेंट है वो जो है वो कर सकते हैं। प्रोसीड फॉर पेमेंट कीजिए, आपका फाइनल सबमिट जो है वो कंप्लीट हो चुका है। अब अगर आपको चॉइसेस फिल करनी है तो दोबारा से आप यहाँ से साइन इन करके अपनी चॉइसेस को फिल कर सकते हैं। तो ये एक सिंपल सा स्टेप था जिसकी मदद से आप अपना रजिस्ट्रेशन जो है वो कंप्लीट कर सकते हैं। ठीक है, होपफुली video आप सभी को पसंद आई होगी और पूरी video जो है वो समझ में भी आई होगी। इस video के रिगार्डिंग या अगर आप चॉइसेस फिल करते हैं उसके रिगार्डिंग अगर आपको कोई भी डाउट आ रहा है उस डाउट को आप मेरे से पूछ सकते हैं।